हेलो my YouTube family, आप सबको Ramzan मुबारक। अल्लाह करे आप सबकी Ramzan में जो भी नेक ख्वाहिश हैं, दुआ है, वो कबूल हो। आमीन। आज हम बनाएँगे एक फिलिंग से दो अलग अलग तरह की, दो अलग अलग टेस्ट की इफ्तार स्नैक्स। इसे बनाने के लिए हमने लिया है एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल, साथ ही हाफ़ के जी चिकन कीमा, हाफ़ चम्मच नमक डालकर इसे दो मिनट तक भून लेंगे। चिकन का कलर चेंज हो चुका है। अब यहाँ ऐड करें हाफ़ चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, एक चम्मच रेड चिली सॉस, हाफ़ चम्मच सोया सॉस, हाफ़ चम्मच ग्रीन चिली सॉस और एक चुटकी काली मिर्च डालकर इसे भून लें। चार से पाँच मिनट तक भूनने में लगे हैं हमें टाइम। यहाँ ऐड करें बारीक चॉप किया हुआ प्याज, तीन चार हरी मिर्च, चॉप किया हुआ धनिया पत्ता और ये रेडी हो चुका फिलिंग। देख सकते हैं गाइज, इसका पानी पूरा सूख चुका है, यानी ये रेडी हो चुका है। अब करेंगे डो की तैयारी। इसके लिए हमें चाहिए दो कप मैदा, दो चुटकी नमक, एक चुटकी कलौंजी, एक छोटा चम्मच तेल और इन सबको अच्छे से मिक्स करें। Please my YouTube family, please हमें लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, क्योंकि video बनाना इतना ज़्यादा आसान नहीं है, ये बहुत ही ज़्यादा मुश्किल और टफ काम है। तो प्लीज़ हमें शेयर करें कि कैसा लगा आपको। यहाँ पानी डालकर इसका एक डो तैयार करें। एक छोटी सी पूड़ी की तरह इसको बेल लेंगे हम और एक मोल्ड की गुजिया मेकर की हेल्प से हम इसे बना रहे हैं। आपके पास अगर गुजिया मेकर ना हो तो आप हाथों से भी इसे बना सकते हैं आसानी से। और इस तरह से बीच में फिलिंग रखेंगे एक चम्मच और इसके किनारे पे पानी लगाना है इस तरह से और इसे अच्छे से दबाकर इसे बंद कर लेंगे और एक्स्ट्रा जो भी आटा है उसे हटा लेंगे साइड से। और ये रेडी है। देख सकते हैं गाइस, ये कितना शानदार लग रहा है। और इसे डीप फ्राई कर लें। गाइस, आप सबकी प्यार और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें। प्लीज़ हमें लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। ये गोल्डन डीप फ्राई कर लें इसे। देख सकते हैं गाइस, ये कितना शानदार दिख रहा है और खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी है। तो प्लीज़ आप इस Ramzan ज़रूर इसे बनाकर ट्राई करें और हमें कमेंट करें आपको कैसा लगा। अब हम करेंगे दूसरे स्नैक्स की तैयारी। इसके लिए हमें चाहिए एक बाउल में हम लेंगे यहाँ मैदा एक कप, साथ ही ऐड करेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, दो चुटकी नमक और पानी डालकर इसे एक घोल बना लेंगे। बहुत ही ज़्यादा पतला भी ना हो और थिक भी ना हो, इस तरह का हमें घोल बनाना है इसका। देख सकते हैं गाइस, इस तरह का होना चाहिए। अब एक नॉनस्टिक पैन पे एक से दो बूंद ऑयल डालें और इसे टिश्यू पेपर की हेल्प से अच्छे से क्लीन कर लें और इसके ऊपर दो से तीन चम्मच बैटर डालें और इस तरह से अच्छे से फैला लेना है बैटर को। देख सकते हैं गाइस, ये सीड कितना पतला और कितना शानदार रेडी हुआ है। इसे हाई फ्लेम पे ना पकाएं, इसे स्लो फ्लेम पे पकाएं। इसी तरह से हम सारे सीड बना लेंगे। एक कटोरी में हम ऐड करेंगे एक चम्मच मैदा, तीन चम्मच पानी और इसका एक पेस्ट टाइप में बना लेना है। देख सकते हैं पेस्ट ये रेडी है। अब सीड लेंगे, सीड के ऊपर ऐड करेंगे दो चम्मच फिलिंग और इस तरह से हमें फोल्ड करना है। और थोड़ा सा यहाँ ब्रश की हेल्प से हम लगा रहे हैं पेस्ट जो मैदा का हमने बना के रखा था, और इसे अच्छे से सील कर देंगे। अच्छे से सील करना है वरना तेल में ये खुल जाएगा। सभी पार्सल को इसी तरह से हमें रेडी करना है। गाइस, आप हमें कमेंट ज़रूर करें कि आपको कैसा लगता है हमारा video, क्योंकि हमें बहुत अच्छा लगता है जब आप कमेंट करते हैं, जब आपका हम कमेंट पढ़ते हैं तो हमें बहुत पसंद आता है। हमारे चैनल के लिए आप सबकी दुआ, प्यार और सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। गाइस, यहाँ सारे पार्सल हमने रेडी कर लिया है। अब यहाँ हम दो अंडे ले रहे हैं, इसमें ऐड करेंगे एक चुटकी नमक और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ हम सेवैयाँ ले रहे हैं। सेवैये को हाथ से अच्छे से हमने क्रश कर दिया है, बारीक सेवई लिए हैं यहाँ। और आप कोशिश करें कि बारीक सेवई हो। और इस तरह से हमने डिप किया पार्सल को अंडे की घोल में। अब इस तरह से हमें पार्सल को अच्छे से कोट कर देने हैं सेवइयों से। और सारे पार्सल इसी तरह से हम रेडी करेंगे और इसको डीप फ्राई कर लेंगे।
ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा डीप फ्राई ना करें, इसे गोल्डन डीप फ्राई करें। दोनों साइड से अच्छे से हम इसे पलट कर डीप फ्राई कर लेंगे। देख सकते हैं गाइस, ये कितना खूबसूरत गोल्डन कलर आया हुआ है। और इस तरह से हम कट लगा रहे हैं, आप चाहें तो अपने मर्ज़ी के शेप दे सकते हैं। ये रेडी है, बहुत ही ज़्यादा शानदार, टेस्टी, यम्मी सा Russian Parcel.